नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood News Network पर, जहां हम आपको Bollywood की ताज़ा और एक्सक्लूसिव खबरें सिर्फ आवाज़ के माध्यम से बताते हैं। आज के एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं JanhviKapoor JuniorNTR के साथ DevaraPart1 के साथ Tollywood में डेब्यू करने के लिए पूरी तरह तैयार हैं और कुछ दिनों पहले निर्माताओं द्वारा फिल्म से एक रोमांटिक सिंगल रिलीज किए जाने के बाद इंटरनेट पर उनकी शानदार ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री की चर्चा हो रही है। अब अभिनेत्री ने अपने प्रशंसकों को इस दूसरे सिंगल Chuttamalle का एक शानदार बीटीएस वीडियो दिखाया है। 7 अगस्त को जान्हवी ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक छोटी क्लिप साझा की, जिसमें वह अपने सपनों के सफेद अप्सरा से प्रेरित पोशाक में Chuttamalle गाने की शूटिंग के लिए तैयार होती देखी जा सकती हैं। वीडियो में खूबसूरत सफेद जल लिली के फूलों से घिरी एक नदी में उनके कुछ शॉट्स हैं। उनकी चांदी की कमर की चेन, सफेद अप्सरा पोशाक और लंबे असली हेयरडू ने सोशल मीडिया पर जीत हासिल की। बीटीएस क्लिप साझा करते हुए उन्होंने लिखा, बीटीएस देवरा 27 सितंबर। एक इंस्टाग्राम यूजर ने टिप्पणी की, अब तक की सबसे सुंदर लड़की, जबकि अन्य ने प्रतिक्रिया दी, जूनियर श्रीदेवी। ऐसा लग रहा है कि हम श्रीदेवी मैम को फिर से देख रहे हैं। गायिका शिल्पा राव और संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रविचंदर जेलर और जवान में अपने सफल सहयोग के बाद इस गीत के लिए फिर से साथ आए। Chuttamalle नामक इस गीत को हिंदी, मलयालम और कन्नड़ में अलग-अलग शीर्षकों के तहत रिलीज किया गया। KoratalaShiva द्वारा निर्देशित DevaraPart1 में JuniorNTR, Janhvi Kapoor और SaifAliKhan जैसे कई बेहतरीन कलाकार हैं। यह एक्शन ड्रामा 27 सितंबर को तेलुगु, हिंदी, तमिल, मलयालम और कन्नड़ सहित कई भाषाओं में सिनेमाघरों में रिलीज होगी। अपनी पसंदीदा एक्ट्रेस और शो के बारे में अधिक अपडेट के लिए Bollywood News Network को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।